नमस्कार सरोकार मंच द्वारा लगातार प्रिसारिक की जा रही ही शंक्ला इन से मिलिये मैं आज आपके साथ जोड़ रहा है कि अपनी राचनाओं को लेकर अपनी गशलाओं को लेकर भाई से पल्जीत सिंग जी रहीतस्थान पत्रि का जो रहीतसस निकलती है उसका सेक्षन में आप अपना दाइट को निभा रहे हैं और यह मैं तो क्या हुआ हूँ आप सब मुल्यांखन करेंगे प्रभी दिशोता तो अच्छा लिखते हैं और अपनी रस्नाओं के साथ आपके बीच आ रहे हैं भाई बल्जी सिंग जी आपका स्वागत है आपके रस्नाओं के प्रतिक क्या है जी मैं पहले तो कुछ एक दो गजल सुनाओंगा फिर एक और कवीता समय सीमा को देखते वे एक दो कवीता सुना दूँगा एक गजल आपके सामने प्रस्तित पर रहा हूँ हवा खुश्बू नदी फूलों में अक्सर देख लेता हूँ हवा खुश्बू नदी फूलों को अक्सर देख लेता हूँ मैं इस तरहा तेरा हर शे में पैकर देख लेता हूँ हवा खुश्बू नदी फूलों को अक्सर देख लेता हूँ मैं इस तरहा तेरा हर शे में पैकर देख लेता हूँ करे वो लाख कोशिस खुद को फूलों सा दिखाने की कहीं उसमें छुपा मैं एक नश्टर देख लेता हूँ करे वो लाख कोशिस खुद को फूलों सा दिखाने की कहीं उसमें छुपा मैं एक नश्टर देख लेता हूँ बजाहिर तो रहा करता है खुश्टर हम नशीनों में मगर तनहाई में उसको मैं मुस्तर देख लेता हूँ कोई साया सा है जो शाम ढलते ही उबरता है जिसे मैं चांद रातों में उफक पर देख लेता हूँ नजाने किस तरह वो रात दिन महका ही करता है इसी दिन रूह में उसकी उतर कर देख लेता हूँ दिये खाहिश के बुझना जाएं इसके पेश तर उसमें नहे एसास की शम्मा जला कर देख लेता हूँ मेरी तशना लवी की शिदतों का ये भी आलम है मेरी तशना लवी की शिदतों का ये भी आलम है मैं एक शबनम के खत्रे में समंदर देख लेता हूँ कहां तक साथ दे पाएगी कब तक महरबा होगी तुझे ऐ जिन्दगी मैं आजमा कर देख लेता हूँ ख्याले यार जब रुपोश होता है तसवर से उसे अपनी रगे जामे मुट्टर देख लेता हूँ एक नई गजल और प्रस्त कर देता हूँ हर सांस ले रहे हैं बड़ी बेहिसी से हम कितने तो दूर हो गए हैं जिन्दगी से हम तुनिया के रंग देख के खाई है ये खसम अब से कहेंगे हाल ना अपना किसी से हम अपने नसीब में तो लिखे थे हजार गम वाकिफ मगर न हो सके तेरी खुशी से हम एहसास हो चुके हैं बड़े सखत जान से मिलते नहीं किसी से कभी आजजी से हम उसके ख्यालों खाफ से ना आशना रहे फिर भी सलाम करते रहे अजनभी से हम एक बूंद भी सुकूं की मैसर नहो सकी गुजरे हैं इस कदर भी वड़ी तिशनगी से हम कुछ इसलिए सुरूर तेरी याद से मिला एक उम्र दूर दूर रहे बेखुदी से हम उसने गिला किया नशिकायत ही की कभी पेशाए उसके साथ भी पर बेदिली से हम वहमो गुमा की धुंद में रुपोश हो गया वहमो गुमा की धुंद में रुपोश हो गया उसको तलाशते ही रहे बेबसी से हम और जब से तेरी उमीद की लो मांद पड़ गई तंग आ गए यकीन की भी रोशनी से हम एक दोहा गजल पेश करना चाहता हूँ मैं जो आज के परिवेश में हम जो जी रहे हैं मोबाइल और इंटरनेट के समय के अंदर उसमें किस तरह की अमारी दिंचर्या हो गई है उसको मैंने दोहा गजल के जरीए पेश करनी कोशिस की है कि फेस्बुक पर बन गए सबके सब रंगे रंगे गड़ रहे अपने अपने पेज, तुम मुझको लाइक करो और मैं करूं कमेंट, तुम मुझको लाइक करो और मैं करूं कमेंट, इससे अपनी friendship 25% कितनी तो अब बढ़ गई तारीफों की चाहा कितनी तो अब बढ़ गई तारीफों की चाहा एक दूजे की पोश्ट को करते वावावा एक आगे जो दोहा में सुनाने वाला हूँ, इसमें च्छायवाद में एक महावरा प्रसिद दोहा था, वो मैंने इसमें इसमें इस्तिमाल किया है, कि आत्मिशलागा का नहीं होता कोई अंत, आत्मिशलागा का नहीं होता कोई अंत, कहो निराला तुम मुझे, मैं भी तुम को पन्त, बनके लड़के लड़कियां करते बातें देख, बनके लड़के लड़कियां करते बाते देख, इस आभासी वर्ल में कितना कुछ है फेक, और हर पल रहता देखिए, सोशल मीडिया मोड, हनी मून की पिक्चरें कर देते अपलोड, और 24 घंटे वीडियो पिक्चर चलती खूब, 24 घंटे वीडियो पिक्चर चलती खूब, सबके सर अब चड़ चुका, ये मूवा यूट्यूब, 24 घंटे वीडियो पिक्चर चलती खूब, सबके सर अब चड़ चुका, ये मूवा यूट्यूब, बर्थदे शादी पार्टी बिन वीडियो के सून, बर्थदे शादी पार्टी बिन वीडियो के सून, फेस्बुक पे डाल के करते खुशिया दून, बर्थदे शादी पार्टी बिन वीडियो के सून, फेस्बुक पे डाल के करते खुशिया दून, और एक सजनी साजन से कहे, मिलना शौपिंग मॉल, सजनी साजन से कहे, मिलना शौपिंग मॉल, बर्गर जब मंगवा चुको, कर देना मिस्कॉल, सजनी साजन से कहे, मिलना शौपिंग मॉल, बर्गर जब मंगवा चुको, कर देना मिस्कॉल, और जो मन में आये वही कर देते हैं सेंड, जो मन में आये वही कर देते हैं सेंड, सेलिब्रिटी की पोस्ट तो पल में करती ट्रेंड, और देखेगा, कि निर्धन रिष्टेदार को मुँ लगाए कौन, उसने साइलेंट मोड पे रख छोड़ा है फोन, और ट्विटर, फेस्बुक, वाटसेप, गूगल, इंस्टाग्राम, अब इनके बिना नहीं, चले मनुच का काम, ट्विटर, फेस्बुक, वाटसेप, गूगल, इंस्टाग्राम, अब इनके बिना नहीं, चले मनुच का काम, गिट्पिट इंग्लिश बोलते, हिंदी से परहेज, औलादें छोड़े गए, जाते में अंग्रेज, फेस्बुक पर बन गए, सबके सब र अंग्रेज, रंग बिरंगे गड़ रहे, अपने अपने पेज, ये दोहा गजल थी, एक कविता सुनाना चाहता हूँ, अकाल की विबीशिका पर एक कविता लिखी थी मैंने, बहुत समय पहले, वो सुना देता हूँ, अब की बार पड़ा जो सुखा, नहीं मरेगा कोई भूका, मंत्री जी प्रस्ताव रखेंगे, मंत्री जी प्रस्ताव रखेंगे, राहत काज की मांग करेंगे, संसद में तब चर्चा होगी, केंदर से धनकी वर्शा होगी, वो दामों से अनाच खुलेंगे, राहत के पैकेज बटेंगे, सूखा पीडित काम करेंगे मस्टर रोल में नाम चड़ेंगे बड़ी बड़ी मजबूरी होगी थोड़ी सी मजदूरी होगी बड़ी बड़ी मजबूरी होगी थोड़ी सी मजदूरी होगी हाकिम दो के चार करेंगे पीडित का उधार करेंगे कागस के कार्थूस चलेंगे कारिंदे भी खुब फलेंगे सो में बीस टका फेकेंगे बाकी जेबों में बढ़नेंगे उपर की इंकम जोडेंगे, तालों पर घोडेंगे, मेता अफसर मौज करेंगे, घोटाले हर रोज करेंगे, सारे हिल मिल के खाएंगे, राज-काज के गुन गाएंगे, जंधन का व्यापार करेंगे, जंगन की जैकार करेंगे, जब नोटों की आंधी होगी, जन सेवक की चा जब नोटों की आंधी होगी, जन सेवक की चांदी होगी, महिंगी मोटर कार आएगी, माया उनकी बांधी होगी, तब तो खुब खुशाली होगी, घर में रोज दिवाली होगी दुर्विक्ष निर्धन को सालेगा, दुर्विक्ष निर्धन को सालेगा, दुख को गीतों में ढालेगा, जैसा मिल जाये खालेगा, कच्चा पका, सूखा रूखा, नहीं मरेगा कोई भुका, अपकी बार पड़ा जो सोता एक बहुत शुरुआती दोर की कवीता एक पेश करना चाहता हूँ मैं तुमको ढूनता हूँ सिर्फ तुमको मैं तुमको ढूनता हूँ सिर्फ तुमको वास्तिविक्ताओं के कठिन केनारों से परे कल्पनाओं के सुगम सागर में मैं तुमको ढूनता हूँ कभी किसी कभी की सरीता में तुमें पाने को स्वते ही गोते लगाता हूँ और कभी किसी कथाकार की नाईका के भोवन दूब कर निश्चल मिर्देर मैं सिर्फ तुमको ढूनता हूँ यही वे साधन हैं जिनके बल पर मैं तुम्हारे अर्द रूप से परिचित हो चुका हूँ लेकिन मैं तुम्हें साकार देखना चाहता हूँ तुम्हें अपने हातों से छूना और जीवर चीना चाहता हूँ पर मैं अभी तक तुमारे अर्दुरूप से पर्पून रूप से परिचित हूँ इसलिए संभावना के विस्तित संसार और आकांशाओं के असीम आकाश में एक टक एक लक्ष मैं सिर्फ तुम को कुई मैं जानता हूँ मैं तुम्हे पा सकता हूँ पैचान सकता हूँ तुम्हे छू सकता हूँ तुम्हे जीवर देख सकता हूँ पर इसके लिए मुझे वास्तिक गांग के जंजवातों में तूबना उतरना होगा कलपनाओं से यथार्ट के धरातल पर उतरना होगा पर क्या ये तुम भी मुझे मेरी कलपनों से राद दे सकोगी, तभी मैं ये मार्क ते कर सकूँगा, तुमेट हो सकूँगा। शब्द ब्रह्म, शब्द एक उच्चरित भनी मात्र में ही शब्द ब्रह्म होता है। शब्द कभी नहीं मरते, जीवित रहते हैं युगो युगो तक, ब्रमाण में तिरोहित होकर भी तेरते रहते हैं शूने में, हवा और पानी की तप, सूकर भी बदल जाते हैं वाष्प में और बरस जाते हैं घनी में एक बनी के, अगनी के समान रहता है उनका स्तित्टू, ह पर तुम्मेह नहीं रहा कि इंचित भान, कि लील गया तुम्हारा ये गुमान उस पुष्प का विमान, नहीं समझ पाए थे तुम, उसकी वेतनाव का पारावार, कि क्या होता है इस निल प्रेम प्रबंदर का व्यापार, कि थम गया था उस पुष्प का समूचा जीवन चक अंतरमन की दीठ हो गई थी वक्र वे पुष्प आज भी तुमारी कविताओं की पुस्तत के पुराने पीले कृष्टों में निरुद्ध है तबा कुछ लासा रस गंद और मधू से रहितने श्प्राण स्वेम से प्रतिकार लेता तुमारी शब्द ताड़ना की अनुगूं ऐसका बनी कर जिवित परमान की शब अभी नहीं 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 दिन दन्य वात बहुत है है आँ कर दो है